नमस्कार दोस्तों स्वागत करता हूं मैं आप सभी का आपके अपने इस यूटूप चैनल अउनली टीचिंग पर दोस्तों आज की इस वीडियो में हम डिसकस करने वाले हैं दो बड़ी अपडेट पहला है MCD PRT Case Code लेकर और दूसरा है OBC Issue को लेकर दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देजगा और इस वीडियो को लाइक भी कर देजगा अगर वीडियो पसंद आए तो सबसे पहले हम बात करते हैं Case की जैसे कि आप से भी जानते हैं MCD PRT पर Case सल रहा है बंदा कुपता एंड अधर्स के नाम से जो की DSSB के अगेंस्ट है और इनका जो में मुत्ता है वह है deleted questions को लेकर की DSSB ने 30 सितंबर के सिफ्ट में से questions को delete क्यों किये तो इसी को लेकर आज सुनवाई थी कोट में जिसमें की कोट ने अगली डेट दे दी है 20 माई की और सबसे important बात यह है कि ऐसे अंदेशा लगाया जा रहा है कि सायद 20 माई को final decision आएगा कोट का यानि कि सारी hearings complete हो चुकी है और अब कोट को अपना फैसला सुनाना है तो 20 माई का जो दिन होगा बहुत important है उस दिन दो important hearing होगी एक मोना दलाल एन अदर्स के नाम से case है उसकी hearing 20 माई को है और दूसरा वन्ना गुपता अन अदर्स की तो यह तो important case है जिसके hearing 20 माई को होने वाली है जो भी update होगी आपको 20 माई को मिल जाएगी अब हम बात करते हैं दूसरी सबसे पहले हम इनके जो certificates है उनकी जाच करेंगे उसके बाद ही मिस प्रक्रिया को आगे बढ़ाएंगे तो इससे देखिए अब यह तो तैमान लीजे कि अगर ऐसा होता है तो सचमुछ जो joining process है वो delay होगा अगस्त या फिर September भी जा सकता है तो क्योंकि अगर जाच चलेगी तो का अगर इनको चांच करनी है तो OBC candidates की चांच करें लेकिन इसकी वज़े से इनको पूरी भरती प्रक्रिया पर बिल्कुल भी रोक नहीं लगानी चाहिए बाकी candidates का जो process है वो धीरी-दीरे continue कर सकते हैं और जैसे-जैसे इनकी जिन-जिन candidates की चांच होती जाती है उनका भी process ध प्रक्रिया को रोक देने से जो यह जॉइनिंग है बहुत ही डीले हो जाएगी और September तो काफी डीले हो जाएगा स्कूल की हालत क्या है आप सभी जानते हैं और इस समय टीचर्स की भारी demand है स्कूल में उम्मीद यह लगाई जाएगी थी कि एक जुलाई से जोइनिंग होगी क्योंकि स्कूल खुलते हैं और उस टाइम अगर टीचर्स आ जाते हैं तो ज़्यादा बैटर रहता लेकिन क्य अब ऐसा पेज पस चुका है तो इस वज़े से साइज जोइनिंग में तोड़ी सी डीले हो जाए लेकिन बीस मही को जो केस है उसकी हेरिंग आने दीजे जो भी फैसला आएगा वो भी डिसाइड करेगा कि आपकी जोइनिंग कितनी अफेक्ट होगी कितनी नहीं होगी तो यह दो बड़े अपडेट थे जो कि मैंने आपको आज इस वीडियो में बताएं वीडियो कर पसंद आए तो लाइक कर दिजेगा चैनल पढ़ना है तो सब्सक्राइब भी कर दिजेगा और इस वीडियो को शेयर कर दिजेगा अपने तमाम दोस्तों तक ताकि उनको भी पत